आज के video के इंट्रो के बारे में हम लोग कुछ भी बातें नहीं करने वाले, सिर्फ और सिर्फ मैं आप लोगों को इतना ही बता दूं कि ये एक Horror Story होने वाली है। लेकिन video शुरू करें उससे पहले आप लोग इस यूट्यूब नाम के समंदर में गोता लगाइए और इसके अंदर आप लोगों को एक लाइक बटन दिखाई देने वाला है, उसको आप जाकर पकड़ लीजिए और उसे क्लिक कर दीजिएगा। और इस बात की तो चिंता बिल्कुल भी मत कीजिएगा कि आप इस समंदर में डूब जाएंगे, क्योंकि मैं यहाँ पर एक लाइफ बोट के साथ आपका इंतजार बाहर कर रहा हूँगा। और इसके साथ साथ Offbeat Podcast को सब्सक्राइब भी कर लें, क्योंकि इसी तरह की काफी सारी ट्विस्टेड कहानियां मैं आगे भी लेकर आने वाला हूं। और video के नीचे जाकर एक प्यारा सा कमेंट कर दें ताकि अगली video में मैं आप लोगों को शाउट आउट दे पाऊं। इसी के साथ चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की story कि आखिरकार यहाँ पर क्या हुआ था। ये कहानी है अमेरिका के सॉल्ट लेक यूटा में बने एक थिएटर की, जिसमें रहने वाले बहुत से लोगों ने ये महसूस किया था कि यहाँ पर सारी की सारी चीजें नॉर्मल नहीं हैं, जबकि बहुत से लोगों ने काफी सारी पैरानॉर्मल घटनाओं को यहाँ पर एक्सपीरियंस किया था। और आज की जिस घटना के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं वो घटी 2006 में, जब डेव मर्फी नाम का एक व्यक्ति नया नया POLICE को ज्वाइन करता है और उसे फिजिकल सिक्योरिटी इंचार्ज के रूप में तैनात किया गया था। और उसी के चलते साल्ट लेक यूटा में बने कैपिटल सिटी थिएटर में उसकी ड्यूटी आ जाती है। वो काफी अच्छे से तैयार होकर यहाँ पर इस थिएटर में आ जाता है। आज से पहले भी वो काफी बार इस थिएटर में आया था, लेकिन नॉर्मली तौर पर वो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ मूवी देखने के लिए आया करता था। लेकिन आज के टाइम में उसकी यहाँ पर इस थिएटर में ड्यूटी लगी थी और उसे इस थिएटर को संभालना था। वो इस चीज को लेकर काफी ज्यादा खुश था कि आज तक सिर्फ और सिर्फ वो यहाँ पर मूवी देखने के लिए आया, दो तीन घंटे उसने यहाँ पर बिताए, उसके बाद वो यहाँ से चला गया। लेकिन आज पूरे तरीके से इस थिएटर की सेफ्टी उसे ही करनी है। और इसी तरह के काफी सारे ख्वाब बनाते बनाते वो अंदर सिक्योरिटी रूम में चला जाता है, जहां पर कि पहले से ही एक POLICE Officer बैठा हुआ था। डेव उस सिक्योरिटी रूम में जाते ही उस POLICE Officer से हाय हेलो करता है और उस POLICE Officer ने बताया कि उसका नाम मार्गन है। वो दोनों मिलकर रात को यहाँ पर सिक्योरिटी देने वाले हैं। और इसी बीच डेव ने मार्गन को बताया कि आज उसका पहला दिन है और पहले दिन ही उसे यहाँ पर भेज दिया गया है। तो मॉर्गन ने कहा कि आप चिंता बिल्कुल भी मत कीजिए, यहाँ के जो कुछ भी काम वगैरह होते हैं वो मैं तुम्हें बता दूंगा, क्योंकि पिछले काफी दिनों से मैं यहाँ पर ड्यूटी दे रहा हूँ। तो डेव इस बात के लिए राजी हो गया और इसी तरह कुछ एक देर तक वो लोग बातें करते हैं और उसके बाद मॉर्गन ने ये बात कही कि अब टाइम हो चुका है, हमें जाकर इस थिएटर का एक चक्कर लगाकर आना चाहिए ताकि हम लोग सारी चीज़ों को देख पाएं कि सारी की सारी चीज़ें सही सलामत हैं या नहीं और कोई चोर वगैरह तो यहाँ पर नहीं आ गया है। ये बात बोलकर वो डेव को अपने साथ लेता है और सारी की सारी बातें बताते हुए कि ये थिएटर किस तरीके से बनाया गया है, कहाँ पर क्या कुछ चीज़ें मौजूद है, आगे वो लोग बढ़ने लगते हैं। इनका जो ये सिक्योरिटी रूम था ये फर्स्ट फ्लोर पर था, जिसके बाद ये लोग सेकंड फ्लोर पर जाते हैं, थर्ड फ्लोर पर जाते हैं और उसके बाद ग्राउंड फ्लोर पर सीधा ही ये लोग आ पहुंचते हैं। उसके बाद मॉर्गन ने बताया कि यहाँ पर एक बेसमेंट भी मौजूद है और हमें जाकर उसे भी चेक करना चाहिए। मॉर्गन और डेव दोनों ही उस बेसमेंट में जा पहुंचते हैं जो कि पूरे तरीके से बिल्कुल खाली पड़ा हुआ था। इस बेसमेंट में बिल्कुल अब अंधेरा छा चुका था, लेकिन उन दोनों के ही पास अपनी अपनी बैटरी थी जिसकी मदद से वो लोग आगे बढ़ते हैं। सारे ही बेसमेंट को अच्छे से जब उन लोगों ने चेक कर लिया तो वो लोग वापस आने लगते हैं। लेकिन इसी बीच डेव ने देखा कि यहाँ पर एक बड़ा सा पियानो बीच में रखा हुआ है, लेकिन उसे कोई अंदाजा नहीं था कि आखिरकार ये बेसमेंट में है तो यहाँ पर इसे कौन बजाता होगा। लेकिन उसे इस बात से कोई खास मतलब भी नहीं था, उसे सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर अपनी ड्यूटी करनी थी। जिसके बाद वो अपने उसी पार्टनर के साथ वापस सिक्योरिटी रूम में आ जाता है। वहां पर आकर अच्छे से वो लोग दोबारा से बातें करने लगते हैं, एक दूसरे के साथ अच्छे से जान पहचान करने लगते हैं और इसी तरह करते करते अगले लगभग दो तीन दिन बीत जाते हैं। और उसके बाद टाइम आया नौ अगस्त दो हज़ार छह का, जब मॉर्गन ने डेव से ये बात कही कि जो हम लोग इतने दिनों से अपने ऊपर नीचे घूम रहे हैं, क्या तुम जाकर वहां पर एक चक्कर और लगा आओगे, क्योंकि हम लोग थोड़ी देर पहले ही गए थे, अब मेरा जाने का मन नहीं है और वैसे भी यहाँ पर जितने भी सीसीटीवी कैमरा वगैरह लगे हुए हैं उनमें से मैं यहाँ पर एलईडी में तुम्हें देख सकता हूँ। वैसे तो यहाँ पर लगे हुए सीसीटीवी कैमरों में कोई भी बाहर एक्टिविटी कैप्चर नहीं हुई है, लेकिन फिर भी हमारी ड्यूटी है, बाहर जाकर हमें चेक करना चाहिए, तो क्या तुम जाकर बाहर थोड़ा चेक कराओगे। डेव इस बात के लिए राजी हो जाता है क्योंकि उसने यही बात सोची थी कि जाना क्या है, बस सेकंड फ्लोर पर जाना है, थर्ड फ्लोर पर जाना है, उसके बाद ग्राउंड फ्लोर पर जाकर बेसमेंट को चेक करना है और उसके बाद वापस वो यहाँ पर आ जाएगा। यही बातें सोचते सोचते वो सेकंड फ्लोर पर जाता है, उसके बाद थर्ड फ्लोर पर जाता है, लेकिन जैसे ही वो थर्ड फ्लोर पर पहुंचा तो उसे ठंडी हवा का झोंका महसूस होने लगता है। लेकिन जब उसने पीछे मुड़कर देखा तो उसने पाया कि एक खिड़की खुली हुई है और शायद यहीं से वो ठंडी हवा आई होगी और लगातार अब तो मौसम भी बदलता जा रहा है, सर्दियां लगातार बढ़ती जा रही हैं, तो ये ठंडा सा जो हवा का झोंका उसे लगा था ये इस खिड़की से ही अंदर आया होगा। यही सारी बातें सोचकर वो आगे बढ़ने लगता है, लेकिन जब वो आगे जाकर सारी ही उस जगह को, सारे ही गलियारों को अच्छे से चेक करके वापस आने लगता है तो उसी टाइम जो उसके जस्ट पीछे ही एक रूम बना हुआ था उसका दरवाजा धमाक से एकदम से बंद हो जाता है। डेव ने जैसे ही ये चीज देखी वो तुरंत मुड़कर पीछे देखता है और उसने पाया कि जो ये दरवाजा अभी थोड़ी देर पहले खुला हुआ था ये अभी अभी बंद हो गया है।
लेकिन जब जाकर उसने वहां पर अच्छे से चेक किया तो उसने पाया कि ये दरवाजा अचानक से बंद कैसे हो सकता है, क्योंकि इसके दोनों ही तरफ ऊपर और नीचे जो हाइड्रोलिक पाइप लगे होते हैं जिससे कि दरवाजा जोर से बंद नहीं होता वो लगे हुए हैं। तो आखिरकार इतनी जोर से ये अचानक से बंद कैसे हो गया होगा? इतनी भी तेज यहाँ पर हवा नहीं चल रही है। और यही बातें सोचते सोचते उसने मॉर्गन के पास वॉकी टॉकी से ये संदेश भेजा कि यहाँ पर कोई ना कोई है और उस बंदे ने तेजी से ये दरवाजा बंद किया है, तो क्या तुम जल्दी से यहाँ पर आ पाओगे? मॉर्गन इस बात के लिए बिल्कुल तैयार था और कुछ एक देर बाद ही वो ये बात कहता है कि हाँ, वो उसके पास आ ही रहा है और वो सेकंड फ्लोर में आ चुका है। और इस टाइम तक डेव अपनी गन निकाल चुका था। वो अपनी गन को लेकर, अपनी बैटरी को लेकर उस दरवाजे को खोलने लगता है और अभी भी उसके दिमाग में ये बात थी कि वो बंदा जिसने कि ये दरवाजा इतनी जोर से बंद किया है, क्या वो इसके अंदर गया होगा या फिर इससे बाहर निकला होगा? अकेले इसे अंदर नहीं जाना चाहिए, इसे अपने पार्टनर की वेट करनी चाहिए। इसी तरह वो कुछ एक देर तक तो वेट करता है और जैसे ही मॉर्गन वहां पर पहुंचता है तो डेव ने सारी की सारी घटना के बारे में बताया। वो दोनों ही अपनी गन निकाल लेते हैं और उसके बाद एक बंदे ने तो दरवाजा खोला और दूसरा उसके अंदर चला जाता है। लेकिन अंदर जाकर उन लोगों ने उस पूरे ही कमरे को छान मारा, लेकिन वहां पर कुछ भी नहीं था। जिसके बाद वो लोग धीरे धीरे कर वापस आने लगते हैं बाहर की तरफ, क्योंकि उन्हें अंदाजा था कि अगर चोर अगर इस कमरे के अंदर नहीं है तो वो बाहर हो सकता है। जिसके लिए वो वहां पर मौजूद जितने भी कमरे थे उस थर्ड फ्लोर पर उन सारे ही कमरों को चेक कर लेता है। और उसके बाद वो लोग सेकंड फ्लोर पर आते हैं। यहाँ पर आने के बाद डेव ने देखा कि यहाँ पर एक कमरे का दरवाजा खुला हुआ है और उसकी लाइट भी ऑन है। तो उसने मॉर्गन से पूछा कि क्या तुम जब ऊपर आ रहे थे तो तुमने ऊपर आने से पहले यहाँ पर इस रूम की लाइट जलाई थी? मॉर्गन ने साफ इनकार कर दिया कि मैं तो तुम्हारा वॉकी टॉकी पर जैसे ही मैसेज आया था सीधा का सीधा दौड़ते हुए तुम्हारे पास ही जा पहुंचा था, मुझे नहीं पता कि यहाँ पर ये लाइट किसने जलाई होगी। जिसके बाद वो दोनों ही अपनी गन लेकर उस लाइट वाले रूम में जाते हैं, लेकिन वहां पर भी कुछ भी नहीं था। तो उन लोगों ने उस लाइट को बंद किया और सेकंड फ्लोर को भी पूरा ही चेक कर लिया, लेकिन वहां पर भी कोई भी मौजूद नहीं था। और अब उन दोनों ने यही बात सोची कि जो चोर है वो इस टाइम इस मंजिल में ही होना चाहिए, या फिर हो सकता है फर्स्ट फ्लोर पर वो हो, ग्राउंड फ्लोर पर वो हो, या फिर हो ये भी सकता है कि वो बेसमेंट में जा पहुंचा हो। तो वो लोग फर्स्ट फ्लोर को चेक करते हुए, ग्राउंड फ्लोर को चेक करते हुए और ज्यादा चौकन्ने हो चुके थे कि ऊपर की सारी ही जगहों को हम लोगों ने काफी अच्छे से चेक कर लिया है, अब चोर को यहाँ बेसमेंट में ही होना चाहिए। लेकिन बेसमेंट में आने के बाद भी उन लोगों के हाथ कुछ भी नहीं लगता है। और अब वो लोग पूरी ही बिल्डिंग को काफ़ी अच्छे से छान चुके थे, लेकिन उन लोगों के जब हाथ कुछ भी नहीं लगा तो उन दोनों ने ये डिसाइड किया कि वो लोग इस पूरी ही बिल्डिंग को दोबारा से छानने वाले हैं। वो लोग यूं ही ऊपर चले जाते हैं एक एक फ्लोर को अच्छे से चेक करते हुए, लेकिन फिर भी उन्हें कोई भी नहीं मिला। और आखिर में वो लोग सिक्योरिटी रूम में आ जाते हैं और वहां पर आकर उन्होंने यही बातें करनी आपस में शुरू कर दी कि जरूर वो दरवाजा हवा के कारण ही बंद हुआ होगा। लेकिन सवाल इन दोनों के दिमाग में अभी भी था कि अगर वहां पर हाइड्रोलिक हिंज लगे हुए हैं तो इतना तेजी से कोई दरवाजा कैसे बंद हो सकता है। लेकिन उन लोगों के सीसीटीवी कैमरों में भी कुछ भी नजर नहीं आ रहा था और उन लोगों को पूरी बिल्डिंग में ही कुछ नहीं मिला। तो आखिर में उन्होंने यही डिसाइड किया अपने मन को समझाते हुए कि वो दरवाजा हवा के कारण ही बंद हुआ था। उसके बाद एक दो दिन तो यूं ही बीतते हैं, जिसके बाद टाइम आया 11 अगस्त का, जब मॉर्गन अकेला इस टाइम ड्यूटी पर था और डेव उस दिन छुट्टी पर था, तो उसे पूरी की पूरी बिल्डिंग को अकेले ही संभालना था। और उस दिन जब वो अपने सिक्योरिटी रूम में बैठा हुआ था तो उसे ये महसूस होने लगता है कि यहाँ बाहर गलियारे में कोई ना कोई आपस में बातें कर रहा है। वो अपनी टॉर्च उठाता है, गन उठाता है और बाहर जाकर चेक उन्हें करने लगता है, लेकिन वहां पर कोई भी नहीं था। और अब बाहर वो निकला ही हुआ था तो उसने ये बात सोची कि क्यों ना वो पूरी ही बिल्डिंग का एक बार चक्कर लगा आए। वो सेकंड फ्लोर पर जाता है, थर्ड फ्लोर पर जाता है, लेकिन जैसे ही वो थर्ड फ्लोर पर पहुंचा तो उसे ये महसूस होने लगा कि नीचे सेकंड फ्लोर से कोई ना कोई खांस रहा है। और उसका पीछा करते करते वो सेकंड फ्लोर पर आता है। पूरे के पूरे सेकंड फ्लोर को उसने छान मारा, लेकिन वहां पर कुछ भी नहीं था। जिसके बाद वो फर्स्ट फ्लोर पर आया, लेकिन वो खांसने वाला व्यक्ति आगे से आगे बढ़ता जा रहा था। उसके बाद वो इसी तरह करते करते नीचे बेसमेंट में जा पहुंचता है, लेकिन वहां पर जाने के बाद वो खांसने वाला व्यक्ति पूरे तरीके से गायब हो जाता है। जैसे ही ये खांसी पूरे तरीके से बंद होती है तो मॉर्गन सिक्योरिटी रूम में आ जाता है और उसके बाद अगले दिन का टाइम आता है जब डेव एक दिन पहले तो नहीं आया था, लेकिन उससे जस्ट अगले ही दिन वो टाइम से पहले ही वहां पर पहुंच जाता है। पांच बजे उसकी जॉब वहां पर शुरू हुआ करती थी, लेकिन टाइम से पहले ही वो लगभग आधे घंटे पहले ही आ चुका था यहाँ पर। और जैसे ही वो यहाँ पर पहुंचता है, अपने सिक्योरिटी रूम की तरफ जाने लगता है, तभी उसने देखा कि यहाँ पर जो थिएटर में काम करने वाले लोग हैं वो यहाँ पर खड़े होकर कुछ एक बातें कर रहे हैं और वो बातें कर रहे हैं किसी भूत के बारे में कि किसी ने यहाँ पर भूत को देखा है, ऐसी कुछ एक बातें वो लोग कर रहे थे। और जैसे ही डेव को इस बारे में पता चलता है तो अभी उसकी ड्यूटी में टाइम था, जिसके चलते वो वहीं पर उन लोगों के पास आकर खड़ा हो जाता है और उनके साथ हाय हेलो करने लगता है। उसने अपनी पहचान उन लोगों के साथ करवाते हुए ये बात बताई कि उसकी यहाँ पर रात को सिक्योरिटी Officer के तौर पर ड्यूटी लगी हुई है और आप लोग किस भूत के बारे में बातें कर रहे हैं। तो उन लोगों ने बताया कि यहाँ पर काफी सारे लोगों ने किसी भूत के होने का दावा किया है। जिसके बाद डेव ने अपनी सारी की सारी कहानी बतानी शुरू की कि मेरे साथ कुछ ऐसी बात हुई थी, पता नहीं पीछे से आकर किसी ने दरवाज़ा बंद कर दिया था और इसी तरह की कुछ एक बातें और वो लोग करते हैं। और इसी टाइम यहाँ पर इस थिएटर में काम करने वाला एक सीनियर अकाउंटेंट व्लेयर फुलर अपनी कहानी बताने लगता है। उसने बताया कि अब वो कभी भी यहाँ पर रात के टाइम में नहीं रुकता है। पहले वो कभी कभार नाइट शिफ्ट कर लिया करता था, यहाँ पर ओवर टाइम कर लिया करता था ताकि अपने अगले दिन का वो काम कम कर सके। लेकिन एक घटना उसके साथ कुछ ऐसी बीती जिसके बाद वो अंदर तक दहल जाता है और उसके बाद तो उसने शाम होने से पहले ही यहाँ से निकल जाता है। वो सारे ही लोग वहां पर खड़े होकर इस बात में इंटरेस्ट लेने लगते हैं कि आखिरकार इसके साथ क्या बीता होगा। और उसके बाद ब्लेयर ने बताना शुरू किया कि एक रात की बात है, लगभग 11-12 बजे होंगे उस टाइम। उस टाइम वो अपने रूम में बैठकर आराम से काम कर रहा था, जितने भी पेंडिंग पड़े हुए काम थे उन सभी को निपटा रहा था कि उसी टाइम उसे पता चलता है कि उनके यहाँ पर जो लिफ्ट लगी हुई है वो नीचे से ऊपर आ रही है। पहले तो उसने यही बात सोचा कि हो सकता है यहाँ पर कोई आया होगा रात को, लेकिन जब उसे ये बात पता चलती है कि ये लिफ्ट दोबारा से नीचे चली गई और अब दोबारा से ऊपर आ गई, तो उसने रूम से अपने बाहर आकर उस लिफ्ट को जाकर देखा और उसे यही बात पता चलती है कि हो सकता है ये अपने आप यहाँ पर चल रही है, इसके अंदर कोई व्यक्ति नहीं है, तो ज़रूर ये कोई ना कोई टेक्निकल खराबी होगी। और यही बात सोचकर वो वापस अपने रूम में आकर काम करने लगता है, लेकिन कुछ एक देर बाद ही उसके गलियारे से आवाज़ आने लगती है। वो बाहर निकलकर दोबारा से जब देखता है तो उसे पता चलता है कि वो लिफ्ट उसके फ्लोर के ऊपर आकर अब खड़ी हो चुकी है, उसके दरवाजे अब खुल चुके हैं। तो पता नहीं उसके दिमाग में भी उसे खुद नहीं पता कि उस टाइम क्या आई कि वो उस लिफ्ट के पास जाने लगता है। वहां पर वो उस लिफ्ट के पास जा पहुंचता है, उसके अंदर जाकर पता नहीं वो क्या चेक करने लगता है कि इसी टाइम जैसे ही वो उस लिफ्ट के अंदर घुसता है वो लिफ्ट अपने आप बंद हो जाती है। इस घटना के बाद वो थोड़ा घबरा जरूर जाता है, लेकिन अभी भी उसके दिमाग में यही बात थी कि ये लिफ्ट खराब हो चुकी है, इसमें कोई ना कोई टेक्निकल इशू आया हुआ है। और यही बातें सोचते सोचते वो उसके अलग अलग बटन दबाने लगता है और कुछ एक देर बाद ही वो लिफ्ट बेसमेंट में जा पहुंचती है। बेसमेंट में वो दोबारा से उस लिफ्ट में चढ़ता है और उसके बाद अपने रूम में आने के लिए उस लिफ्ट के बटन को दबा देता है। लेकिन जब वो ऊपर की तरफ आ रहा था तो पता नहीं कहां से उस लिफ्ट में हद से ज्यादा ठंड बढ़ जाती है। उसके बाद वो वहां पर आकर लिफ्ट खुल जाती है और वो वापस अपने रूम में आ जाता है। लेकिन अभी भी उसके दिमाग में काफी सारे सवाल थे, क्योंकि जब से वो ऊपर आया था वो लिफ्ट वापस नीचे नहीं गई थी और अभी भी वो अपने मन को यही बात बोलकर समझा रहा था कि ये टेक्निकल इशू के कारण हुआ होगा। लेकिन जैसे ही वो अपने ऑफिस में दोबारा से काम करने लगता है तो उसे बाहर से काफी सारी आवाजें आने लगती हैं, मानो यहाँ पर कोई ना कोई अलमारियों को उठाकर एक जगह से दूसरी जगह फेंक रहा हो। वो अपने सारे के सारे दस्तावेज वापस टेबल पर रखकर बाहर की तरफ आने लगता है और वहां पर आकर उसने देखा कि जितने भी यहाँ पर लाइन में रूम हैं, उन सारे ही रूम्स के अंदर जितनी भी अलमारियां थी वो सारी की सारी उनके गेट में पड़ी हुई हैं। आधी अलमारी तो कमरे के अंदर है, आधी कमरे के बाहर है और वो सारी की सारी गेट के बीच फंसी हुई हैं। ये सारी चीजें देखकर अब वो काफी ज्यादा घबराने लगता है। सामने जो लिफ्ट थी उसकी लाइट अब कभी तो आ रही थी, कभी जा रही थी और उसे कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि उसके साथ क्या हो रहा है। अब वो ऐसे माहौल को देखकर बहुत ज्यादा घबरा जाता है और जो कुछ भी वो काम कर रहा था वो उसे वहीं पर छोड़ देता है और जो साइड में सीढ़ियां लगी हुई थी उससे तुरंत नीचे आने लगता है, क्योंकि अब उसे बिल्कुल भी विश्वास नहीं था कि अगर वो लिफ्ट में चढ़ जाता है तो नीचे जाकर इसके दरवाजे भी खुलेंगे या नहीं। जिसके चलते वो सीढ़ियों से नीचे आता है और तुरंत उस थिएटर से बाहर आ जाता है। और उसके बाद उसने ये बात बताई कि वो रात के टाइम तो इस थिएटर में कभी रुका ही नहीं, वैसे भी अब पाँच बजने वाले हैं तो मैं तो यहाँ से जा रहा हूँ, आप लोग अपनी सिक्योरिटी संभाल लीजिए। ये बात बोलकर वो वहां से चला जाता है और डेव भी अपने सिक्योरिटी रूम में आ जाता है। अब डेव धीरे धीरे कर घबराने लगता है कि आखिरकार यहाँ पर मामला क्या चल रहा है। कुछ एक देर बाद ही मॉर्गन भी वहां पर आ जाता है और मॉर्गन के आने के बाद डेव ने सारी की सारी बातें बताई कि यहाँ पर मैनेजर काम करता है, उसने कुछ इस तरह की बातें मुझे बताई हैं। और डेव की बातें सुनकर मॉर्गन ने भी बताया कि मेरे साथ भी तुम्हारे पीछे से कुछ एक ऐसी घटना घटी थी, पता नहीं बाहर कोई खांस रहा था, जैसे ही मैं देखने के लिए जाता हूं तो मेरे साथ कुछ एक ऐसी घटना घटती है। अब वो दोनों ही काफी ज्यादा घबरा चुके थे, लेकिन उनकी ड्यूटी थी इस पूरे के पूरे थिएटर की रखवाली करना और वो दोनों यही डिसाइड करते हैं कि वो लोग इसकी काफी अच्छे से रखवाली करेंगे, लेकिन अब वो लोग अकेले कहीं पर भी नहीं जाएंगे। और इसके साथ साथ डेव ने मॉर्गन से ये बात भी कही कि अगर हम लोग अपने ऑफिस में जाकर इस बारे में कंप्लेंट करेंगे कि वहां पर वो थिएटर जो है काफी ज्यादा भूतिया किस्म का है, हम लोग वहां पर जॉब नहीं करेंगे, तो हो सकता है हमारे सीनियर इस बात को ना माने। तो तुम इस बारे में क्या सोचते हो कि अगर मैं अपने किसी दोस्त को यहाँ पर रात के लिए बुला लेता हूँ तो कैसा रहेगा, ताकि हमारे पास एक एविडेंस और बढ़ जाए कि इस बंदे ने भी वो सारी की सारी चीजें देखी थी। मॉर्गन को इस चीज में कोई तकलीफ नहीं थी और कुछ एक देर बाद ही डेव अपने उस दोस्त को वहां पर बुला लेता है, जिसके बाद वो तीनों ही पूरी की पूरी रात वहां पर घूमते रहते हैं। अगले दो तीन दिनों तक कुछ भी नहीं होता है और उसके बाद डेव का वो दोस्त भी यही कहता है कि यार तुम कुछ ज्यादा ही घबराए हुए हो, यहाँ पर कुछ भी ऐसा नहीं है जिससे कि तुम्हें घबराना चाहिए। लेकिन डेव का और मॉर्गन का यही कहना था कि तू सिर्फ और सिर्फ हमारे साथ एक हफ्ता रहे, उसके बाद अगर कुछ भी नहीं होता है तो तुम चाहो तो यहाँ से जा सकते हो। ये बात बोलकर वो उसे अपने साथ लेते हैं और यूं ही राउंड लगाने के लिए उस थिएटर में निकल पड़ते हैं। फर्स्ट फ्लोर, सेकंड फ्लोर और इसी तरह सारे की सारी जगहों को वो लोग घूमकर वापस आ जाते हैं। और एक रात ऐसी भी आई जब डेव, मॉर्गन और उसका वो दोस्त रात को वहां पर पेट्रोलिंग के लिए निकले हुए थे उन तीनों फ्लोर के ऊपर कि उसी टाइम डेव के उस दोस्त ने ये बात कही कि यहाँ पर इस रूम में कोई ना कोई गया है। तो वो दोनों ही लोग अपनी अपनी गन निकाल लेते हैं। उसके दोस्त के पास तो गन नहीं थी, तो उन्होंने यही बात कही कि वो रूम से बाहर रहे, वो दोनों उस रूम के अंदर जाने वाले हैं। तो उसके दोस्त ने कहा कि मेरे पास तो लाइट भी नहीं है, तुम दोनों ही अगर अंदर चले जाते हो, यहाँ पीछे से कोई आकर मेरे ऊपर हमला करके चला गया तो मैं क्या कर लूँगा, मैं भी तुम्हारे साथ अंदर चलने वाला हूँ। और इस बारे में वो दोनों भी काफ़ी अच्छे से समझ सकते थे। तो वो तीनों ही धीरे धीरे कर उस रूम के अंदर घुसने लगते हैं। लाइट की टॉर्च मारकर वो चारों ही तरफ देखने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले तो उनका मुंह सीधा सीधा था। उसके दोस्त ने जैसे ही अंदर वो घुसता है तो जैसे ही लाइट आगे पड़ती है तो थोड़ी सी रोशनी पीछे की तरफ भी आती है। और डेव के उस दोस्त ने डेव को हाथ लगाते हुए ये बात कही कि ये रहा तुम्हारा चोर। उसने एक कोने की तरफ इशारा किया, लेकिन जब डेव ने उस कोने में वो बैटरी मारी तो वहां पर कुछ भी नहीं था।
Greg, you all right? Shine the light in this corner for me.
I saw a young man.
वो तीनों ही बहुत ज़्यादा घबरा जाते हैं और उसके दोस्त ने यही बात कही कि यहाँ पर कोई था, मेरा विश्वास करो मैंने काफ़ी अच्छे से साफ-साफ उसे देखा था, लेकिन अब पता नहीं वो कहाँ पर चला गया। ये बात सोचकर वो तीनों ही बहुत ज़्यादा घबरा जाते हैं और उसके बाद तीनों ही वापस सिक्योरिटी रूम में आ पहुँचते हैं। लेकिन ये खास बात ज़रूर थी कि उस दिन के बाद डेव का वो दोस्त दोबारा से डेव के साथ इस थिएटर में कभी आया ही नहीं। और उसके बाद एक दिन ऐसा भी आया जब इस थिएटर के मालिकों ने यहाँ पर लगे हुए जितने भी ये सीसीटीवी कैमरा थे ये सारे के सारे बदलवा दिए और यहाँ पर नाइट विजन सीसीटीवी कैमरा लगवा दिए, जिससे कि वो लोग अंधेरे में भी काफी साफ-साफ देख सकते थे। और इस बात को लेकर मॉर्गन भी काफी ज्यादा खुश था, डेव भी काफी ज्यादा खुश था और पिछले काफी दिनों से कुछ अजीब घटना यहाँ पर नहीं घटी थी। और उसके बाद एक दिन ऐसा भी आया जब डेव दोबारा से छुट्टी पर था और मॉर्गन को अकेले ही ड्यूटी संभालनी थी, तो वो यूं ही बैठा था उस टाइम अपने सिक्योरिटी रूम में। और उस टाइम उसने देखा कि यहाँ पर जो थिएटर है, थिएटर की जो कुर्सी लगी हुई है उनके ऊपर कोई ना कोई व्यक्ति बैठा हुआ है। ये सारे के सारे जो अब नए कैमरा लगाए गए थे बिल्कुल परफेक्टली काम कर रहे थे, किसी भी तरीके से वो लोग उन्हें यूज कर सकते थे। लेकिन मॉर्गन को वो कैमरा यूज करने नहीं आते थे क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा हाई क्वालिटी के थे, हाई टेक्नोलॉजी के थे और उसमें उसे नहीं पता था कि यहाँ पर जूम कैसे किया जाता है, जिसके तौर पर वो यूं ही देखता रहता है वहाँ पर बैठकर, अगर मैं नीचे जाता हूँ थिएटर में तो ये तब तक वहाँ से भाग जाएगा। और इसी तरह करके वो लगातार उस सीसीटीवी कैमरे से उस स्क्रीन पर नजर बनाए हुए था। वो गौर से देखने की कोशिश कर रहा था कि इसी टाइम वो बंदा जो कि सामने बैठा हुआ था वो वहां से गायब हो जाता है। अब मॉर्गन को बिल्कुल भी नहीं अंदाजा कि आखिरकार वो व्यक्ति कहां पर गया होगा और इस टाइम वो वहां पर लगी हुई अलग-अलग स्क्रीनों के ऊपर उस आदमी को ढूंढ रहा था कि उसी टाइम वो आदमी उड़ता हुआ एक कैमरे के पास आता है, जैसे कि मानो वो स्क्रीन से बाहर ही निकल आएगा। ये चीज देखकर मॉर्गन काफी ज्यादा घबरा जाता है कि ये बंदा तो अभी-अभी मानो स्क्रीन से ही बाहर निकल आता। ये चीज देखकर मॉर्गन काफी ज्यादा घबरा जाता है और अगले दिन जाकर वो दोबारा से अपने सीनियर्स के सामने इस बात की कंप्लेंट करता है। वो लोग इस बात से साफ इनकार कर देते हैं कि तुम सिर्फ और सिर्फ ये सारी चीजें बहाना मारने के लिए कर रहे हो और ऐसा वहां पर कुछ भी नहीं है। तो मॉर्गन ने आखिरकार वहां से उस जॉब से ही रिजाइन दे दिया और उसने ये बात कही कि आप लोग मेरी कहीं और ड्यूटी नहीं लगा रहे हैं तो ये पकड़िए मेरा रिजाइन लेटर, मैं ये जॉब ही नहीं करना चाहता। जिसके बाद वो, वो तो वहां से चला जाता है, लेकिन अब डेव वहां पर अकेला रह चुका था। अब डेव अकेला था, उसने मॉर्गन से पूछा कि आखिरकार वो चला क्यों गया, अब वो अकेले यहाँ पर ड्यूटी कैसे देगा। तो मॉर्गन ने कहा कि भाई जिंदगी बहुत जरूरी है, मैं नहीं चाहता कि इस तरह किसी भूतों के चक्कर में फंसकर मैं अपनी जान गंवा दूं। और इसी तरह वहां पर डेव अकेला रह जाता है। वो अपनी ड्यूटी उस टाइम सिक्योरिटी रूम में बैठकर कर रहा था। सारे के सारे सामने सीसीटीवी कैमरों की एलसीडी लगी हुई थी, वहां पर वो सारी चीजों को देख रहा था कि उसी टाइम उसे काफी ज्यादा गहरी आवाज आती है कि मानो बेसमेंट में कोई वो नीचे जो पियानो रखा हुआ है उसे कोई बजा रहा हो। तो वो अपनी गन लेता है, बैटरी लेता है और वहां पर जाकर उसे चेक करने लगता है। लेकिन जब वो वहां पर नीचे पहुंचता है उस पियानो के पास तो उसे पता चलता है कि इस पियानो को अभी भी कोई बजा रहा है। वो उस पियानो के बिल्कुल नजदीक जा चुका था, लेकिन जैसे ही वो उस पियानो के नजदीक पहुंचता है तो उसने देखा कि यहाँ पर पियानो बज तो जरूर रहा है, लेकिन इसे बजाने वाला तो कोई है ही नहीं, सिर्फ और सिर्फ इसके बटन लगातार अपने आप बजते जा रहे हैं और मानो कोई इनविजिबल व्यक्ति इसे बजा रहा हो। कि उसी टाइम उसके ऊपर जो फट्टा लगा हुआ था पियानो के ऊपर वो धड़ाम से नीचे गिर जाता है। तो डेव ये सारी जब चीजें देखता है तो पहले तो उसे भी विश्वास नहीं होता है कि कुछ इस तरह से यहाँ पर ये पियानो बज रहा होगा, लेकिन जैसे ही वो फट्टा गिरता है तो उसकी नींद सी खुल जाती है और वो भागते भागते उस थिएटर से बाहर आता है। बाहर आकर वो वहां पास में मौजूद जो POLICE स्टेशन था वहां पर जाकर सारी की सारी बातें बताता है और उसने भी यही बात कही कि वो इस थिएटर में काम नहीं कर सकता। उसको दूसरा काम दे दिया जाता है कि चल ठीक है, तू उस थिएटर में काम नहीं करना चाहता, तू नहीं कर सकता, पहले ही एक Officer वहां पर रहने के कारण रिजाइन देकर जा चुका है, तो हम लोग नहीं चाहते कि कोई और POLICE वाला POLICE फोर्स को छोड़कर जाए, तो तू ऐसा कर रात को पेट्रोलिंग वहां पर कर लिया करियो। इस बात के लिए डेव राजी हो जाता है और वहां पर उसी एरिया में जहां पर कि ये थिएटर था रात को वो गाड़ी से पेट्रोलिंग करने लगता है और वहां पर उस थिएटर में किसी और POLICE Officer की ड्यूटी लगवा दी जाती है। लेकिन एक रात ऐसी भी आती है जब डेव के वॉकी टॉकी पर एक इमरजेंसी कॉल आती है और ये कॉल किसी और ने नहीं की जबकि उसी नए POLICE Officer ने की थी जिसकी की ड्यूटी उस थिएटर में लगाई गई थी। वो काफ़ी ज़्यादा घबराया हुआ था और डेव इस बात को समझ जाता है कि वहाँ पर कोई ना कोई ज़रूर ऐसी घटना घटी होगी जिससे कि वो व्यक्ति घबरा गया होगा और अब उसे वहाँ पर जाना चाहिए। डेव तुरंत प्रभाव से वहाँ पर जा पहुँचता है, उस सिक्योरिटी रूम में जा पहुँचता है और उसके बाद उस POLICE Officer को संभालता है। वो POLICE Officer उसे बताने लगता है कि यहाँ पर एक काफ़ी ज़्यादा अजीब घटना घटी। वो उसे एक्सप्लेन करने की कोशिश करता है लेकिन समझा नहीं पाता। जिसके बाद डेव ने यही बात कही कि भाई तू ज़्यादा घबरा मत, मुझे पता है तुझसे पहले मैं यहाँ पर जॉब करके जा चुका हूँ। जिसके बाद वो POLICE Officer डेव के साथ उस थिएटर से बाहर आ जाता है और उसके बाद तो कोई भी POLICE Officer उस थिएटर में ड्यूटी देने के लिए तैयार हुआ ही नहीं और उसके बाद वो थिएटर हमेशा हमेशा के लिए रात को यूं ही वीरान पड़ा रहा। वैसे दोस्तों आप लोग इस थिएटर के बारे में क्या कहना चाहेंगे और क्या आप रात के टाइम इसमें जाना चाहेंगे? क्योंकि काफी सारे लोगों का ये मानना है कि वहां पर भूत आज भी रहते हैं। अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और इसी के साथ दोस्तों आज का शाउट आउट खेतो या चूमी को and write a beautiful comment to get a shout out in next video. बहुत जल्द मिलते हैं एक और नए ट्विस्टेड केस के साथ।